जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, माघ मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि परम सुंदर माघ मास का समय चल रहा है। इस माघ मास में भगवान की भक्ति करने से अनंत गुना पुण्य फल मिल जाता है। मनुष्य का जीवन भगवान की अनमोल then है। चौरासी लाख योनियों में सर्वश्रेष्ठ ये मनुष्य की योनि है और इस मनुष्य योनि को प्राप्त करके, इस मनुष्य शरीर को प्राप्त करके जिसने भगवान के चरणों में अपने मन को लगाया है, जिसने भगवान की पूरी श्रद्धा भावना से भक्ति की है, पूजा आराधना की है, वही मनुष्य इस भवसागर से पार हो सकता है। भगवान ने मनुष्य के कल्याण के लिए विशेष रूप से माघ मास बनाया है, कार्तिक मास बनाया है, पुरुषोत्तम मास बनाया है, श्रावण मास बनाया है। इन विशेष महीनों में भगवान की भक्ति करने से पुण्य फल बहुत ज्यादा गुना होकर प्राप्त होता है। तो माघ मास में जितना भी हम भगवान की भक्ति करते हैं, उतना ही हमारे मन में सद्गुणों का अपने आप विकास होने लगता है। माघ मास में भगवान की भक्ति करने से घर परिवार में सुख, शांति और आनंद आते हैं। और माघ मास में विशेष रूप से माघ मास की कथाओं को सुनने से भगवान की बहुत ज़्यादा कृपा की प्राप्ति हो जाती है। तो माघ मास महात्म्य के अध्याय एक से लेकर अध्याय पाँच तक की कथा को पहले ही आप हमारे चैनल पर सुन चुके हैं। तो अब माघ मास महात्म्य के छठे अध्याय की कथा को हम आपको सुनाने जा रहे हैं, जो कि इस प्रकार है। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय, बोल माघ मास महात्म्य की जय। भगवान दत्तात्रेय जी महाराज सहस्त्रार्जुन से आज कहने लगे हैं कि हे राजन, एक प्राचीन कथा सुनाता हूँ, पूरी श्रद्धा भावना से सुनो। भृगु वंश में ऋषि का नाम की एक विधवा ब्राह्मणी थी, जो बाल्यकाल में ही विधवा हो गई थी। वह रेवा नदी के किनारे विंध्य पर्वत के नीचे तपस्या करने लगी है। मन भगवान के चरणों में लगा हुआ है। पूरी श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति में उस ब्राह्मणी का मन लगा हुआ था। सदा नियम से रहती। भगवान को प्रसन्न करना जीवन का एकमात्र लक्ष्य था। वह जितेंद्रिय सत्यवक्ता, सुशील, दानशीलता तथा तपस्या करके देह को सुखाने वाली थी। वह अग्नि में आहुति देकर उच्छव्रति द्वारा छठे काल में भोजन करती थी। वह वलकल वस्त्र धारण करती और संतोष में अपना जीवन व्यतीत करती थी। जिसके मन में संतोष है, समझ लेना कि भगवान की उस मनुष्य के ऊपर बहुत अधिक कृपा हुई है, क्योंकि संतोष ऐसा धन है जो सबको प्राप्त नहीं होता। लाखों करोड़ों की संपत्ति हो और मन में संतोष ना हो तो वो मनुष्य मान लेना चाहिए कि वो निर्धन है, क्योंकि संतोष के बिना सब धन शून्य के समान है। जिसके मन में संतोष है, समझ लेना कि उसका जीवन सुखों से परिपूर्ण है, क्योंकि जिसके मन में संतोष है उसके जीवन में सुख, शांति और आनंद अपने आप आ जाते हैं। हे राजन, उस ब्राह्मणी ने रेवा और कपिल नदी के संगम में साठ वर्ष तक माघ मास का स्नान किया है और फिर वहां पर मृत्यु को प्राप्त हो गई। माघ मास के स्नान के फल से वह दिव्य रूप धारण करके चार हजार वर्ष तक श्री विष्णु लोक में वास करके सुंद और उपसुंद दैत्यों का नाश करने के लिए ब्रह्मा द्वारा तिलोत्तमा नाम की अप्सरा ब्रह्मलोक में उत्पन्न हुई है। वह अत्यंत रूपवती, गान विद्या में अति प्रवीण और मुकुट कुंडल से शोभायमान थी। उसका रूप, यौवन और सौंदर्य देखकर ब्रह्मा जी भी चकित हो गए हैं। कुमारी तिलोत्तमा नाम की वह परम सुंदरी अप्सरा रेवा नदी के पवित्र जल में स्नान करके वन में बैठी है। उसी समय सुंद और उपसुंद के सैनिकों ने चंद्रमा के समान उस रूपवती अप्सरा को देखकर अपने राजा सुंद और उपसुंद से उसके रूप की शोभा का वर्णन किया है। सैनिक उसकी सुंदरता का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे स्वामी, कामदेव को लज्जित करने वाली ऐसी परम सुंदर स्त्री हमने आज से पहले कभी नहीं देखी थी, आप भी चलकर देखें। तब वे दोनों सुंद और उपसुंद मदिरा के पात्र रखकर वहां पर आए जहां पर वह सुंदरी बैठी हुई थी। आज सुंद और उपसुंद मन में ऐसा सोच रहे हैं कि जैसा सैनिकों ने वर्णन किया है उससे बढ़कर इस नारी की सुंदरता है, इस अप्सरा की सुंदरता है। दोनों ही उसके रूप यौवन को देखकर काम से पीड़ित हुए हैं। दोनों के मन में उस स्त्री को प्राप्त करने की इच्छा जाग उठी है और दोनों ही आपस में उस स्त्री रत्न को प्राप्त करने के लिए विवादग्रस्त हुए हैं और फिर आपस में युद्ध करने लगे हैं। कुछ देर पहले दोनों में प्रेम था, दोनों आपस में बैठकर मदिरा पान कर रहे थे।
लेकिन कहते हैं कि जहां पर माया रूपी स्त्री आ जाए वहां पर किसी का होश ठिकाने नहीं रहता। ये तो पहले ही नशे में थे, लेकिन जब कुमारी तिलोत्तमा को देखा है उस समय आपस का सब प्रेम भाव भूल गए हैं, नशे में चूर हैं। कुमारी तिलोत्तमा को देखकर उसको प्राप्त करने के लिए ऐसा भयंकर युद्ध हुआ है कि उस युद्ध में वो दोनों ही समाप्त हो गए हैं, दोनों की मृत्यु हुई है। उस समय दोनों को मरा हुआ देखकर उनके सैनिकों ने बड़ा कोलाहल मचाया है और उस समय तिलोत्तमा काल रात्रि के समान उनको पर्वत से गिराती हुई दसों दिशाओं को प्रकाशमान करती हुई आकाश में चली आई है और देव कार्य सिद्ध करके ब्रह्मा जी के सामने आई। तो ब्रह्मा जी ने प्रसन्नता से कहा है कि हे चंद्रवदनी, मैंने तुमको सूर्य के रथ पर स्थान दिया। जब तक आकाश में सूर्य देव स्थित हैं, नाना प्रकार के भोगों को भोगो। सो हे राजन, वह ब्राह्मणी अब भी सूर्य के रथ पर माघ मास के स्नान के उत्तम भोगों को भोग रही है। इसलिए श्रद्धावान पुरुषों को उत्तम गति प्राप्त करने के लिए पूरे यत्न के साथ माघ मास में विधि पूर्वक स्नान करना चाहिए। हे राजन, माघ मास का स्नान ऐसा पुण्य फल देने वाला है कि उसके यथार्थ फल का वर्णन साक्षात ब्रह्मा जी भी नहीं कर सकते। शेष महेश और गणेश में भी इतनी सामर्थ्य नहीं है कि वो माघ मास के स्नान के फल का पूरी तरह से वर्णन कर सकें। माघ मास के स्नान का पूर्ण वर्णन तो केवल एकमात्र श्री हरि विष्णु भगवान जी ही कर सकते हैं। उन्हीं श्री भगवान ने कहा हुआ है कि मनुष्य जीवन प्राप्त करके माघ मास में सबको प्रातः काल के स्नान के नियम का पालन अवश्य करना चाहिए। माघ मास में जिसने पूरी श्रद्धा भावना से प्रातः स्नान के नियम का पालन किया है, भगवान की भक्ति में, भगवान की पूजा आराधना में जिसने मन को लगाया है, उसको भगवान की प्राप्ति हो ही जाती है। सो हे राजन, भगवान की आज्ञा का पालन करते हुए तुमको भी माघ मास में प्रातः स्नान के नियम का पालन अवश्य करना चाहिए। मनुष्य जीवन जब तक है, जितनी बार भी माघ मास का पावन पवित्र ये समय आए, उस समय में अपने मन को भगवान के चरणों में लगाकर अपनी इंद्रियों को वश में करके पूरी श्रद्धा भावना से माघ मास के सब नियमों का पालन करो। माघ मास के सब नियमों का पालन होगा तो भगवान प्रसन्न होंगे, और जब भगवान प्रसन्न हो जाते हैं तो मनुष्य को जीवन में सभी तरह के सुख प्राप्त हो जाते हैं। हे राजन, विशेष क्या कहें, माघ मास के प्रातःकाल का स्नान सभी तरह की सिद्धियों को देने वाला है।
तो इस प्रकार माघ मास महात्म्य के छठे अध्याय की कथा का यहीं पर विश्राम होता है। इस कथा में स्पष्ट बताया गया है कि माघ मास के प्रातः स्नान के नियम का जिसने पालन कर लिया है, पूरी श्रद्धा भावना से जिसने भगवान को प्रसन्न करने के लिए माघ मास में भक्ति की है, उससे भगवान बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। और जिस पर भगवान प्रसन्न हो जाएं वो अवश्य ही इस भवसागर से पार हो जाता है। तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की माघ मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, श्री हरि विष्णु जी भगवान की जय, माघ मास महात्म्य की जय। जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।